सरकार की दिशा निर्देशों के अनुसार आज पहली से आठवी कक्षाओं के चात्र चात्राओं के लिए स्कूल शिरू कर दिये गई हैं क्योंकि कोरोना के चलते पहली से आठवी कक्षाओं के बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई हो रही थी अब सभी कक्षाओं के चात्र चात्राइं स्कूल में आकर पढ़ाई करेंगे। एक सरहान्य कदम है और हिमाचल सरकार की तरफ से सभी कक्षाओं के लिए स्कूल खोल दिये जाना बच्चों के भविश्य के लिए बहितरीन है। विद्याली में जो कोरोना गाइडलाइन है उनकी पालना की जा रही है। सभी कमरों को रोजाना सेनिटाइस किया जा रहा है। सभी चात्र चात्राओं को कमरों में सोशल डिस्टेंसिंग के मताबिक बिठाया जा रहा है। इसके साथ ही चात्र चात्राओं के टोईलेट स्कूल परीसर में सफाई का विशेश ध्यान रखा जा रहा है। आज दिनांक 17 फरवरी 2022 को हिमाचल परदेश की गाइडलाइन के मताबिक तक्षा पहली से आठी तक स्कूल खुले हैं। यह एक बहुत सराहमी कदम है हिमाचल सरकार की तरब से की सभी स्कूलों को आज से खुल दिया गया है। विध्याले में जो COVID-19 की जो गाइडलाइन के मताबिक सभी SOP का पूर्णतिया पालन किया जा रहा है। सभी कमरों को सेनिटाइज किया जा रहा है। और जो ग्वाइज के और गर्ल्स के जो वैलेट्स हैं उसको भी हम दिन में दो बार जो हैं उसको हम सेनिटाइज कर रहे हैं। इसके अलावा बच्चों के बैठने के लिए SOCIAL DISTANCING का पूर्णतिया पालन किया जा रहा है। और इसके अलावा सभी अध्यापतों को भी यह नर्देश दिये गए हैं कि एक डेस्क छोड़ करके बच्चों को तीसरे डेस्क में बठाया जाए एक-एक डेस्क बीच में से छोड़ करके। मतलब सोचल DISTANCING का पूरा पालन किया जा रहा है। और गेट की एंट्री पे हमने सेनिटाइज बच्चों को करने की पूरी विवस्था की है थर्मल स्कैनिंग हो रही है और सभी बच्चे जो हम मास्क पहन के आ रहे हैं तो यह एक बहुत ही हिमाचल सरकार का एक सराहनी कद है कि विद्याले पुना अरम हुए धन्यबाद। दिखा रहा है हर एक विधायक का रिपोर्ट कार्ड खास वीडियो सीरीज में देखिए आपके विधान सवा इलाके में विकास के दावे और उन पर विपक्षियों का पलटवार साथ ही इलाके के निश्पक्ष लोगों की निश्पक्ष राय भी हर हफते केवल लाइफ डा पर टिपनी करना चाहे तो हमें भेज़े अपना वीडियो ब्यासी एकसो अठान में 00003 या ब्यासी एकसो अठान में 00004